अच्छे और मज़ेदार न्यूज हिंदी में देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जगत की मा हिमा मालन रींगल तो बेटी धूंगल से यानी की इशा देउल को जाना जाता है इशा देउल का जन्म 2 नवंबर 1982 को इंडियान फिल्मी अभिनेतरी है इशा के पिता अपने जमाने के फेमस अभिनेता धर्मेदर और अधाकारा हिमा मालनी की बेटी है इशा देउल आज अपना च्छतीस्वा जन्दिन मना रही है इशा ने साल 2002 सेकंड फिल्म कोई मेरे दिल से पूछे से बॉलिवुड दुनिया में डेब्यू किया था ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर कोई खास कमाल नहीं दिखा पाई 2002 सेकंड लेकर 2003 तक अभिनेतरी ने लगभग आठ हिंदी फिल्मों में काम करा है इशा को काम्याभी मिल धुन फिल्म से इस फिल्म में इशा ने पहली बार बिकिनी नजर आई थी उसके बाद आई 2004 में फिल्म धुन से इशा को खास पहचान और काम्याभी मिली अभिनेतरी इशा ओडिशी डांस स्टाइल में माहिर है बहीं इशा को भरतना टिम में भी महारत हासिल है वह कई बार अपनी माहिमा और बहन हाना के साथ स्टेज परफानमेंस बेहतरी दे चकी है धुन गल इशा के गुस्से के मामले में किसी से कम नहीं है फिल्म प्यारे मोहं की शूटिंट के दोरान इशा ने अपनी को स्टार अमृता राओ को चाटा मार दिया था इस बात को वह स्विकार भी करती है इशा की शादी में बॉलिवुड की तमाम बड़ी हस्तिया नजर आई थी साथ ही रिसेप्शन में भी कई दिगगज नई नवेली जोडी को अपनी शुपकाम ना आएगी इशा ने मुंबई के प्रसिद करोबारी भरत तक्तानी के साथ 29 जुलाई को इसकॉन मंदिर में साथ फेरे लिए हाल ही में इशा ने एक प्यारी सी बेटी को जन दिया है इशा पांच साल बाद मा बनी है आपको बता दे कि इशा की गोधभराई को लेकर काफी दिनों तक चाय रही है इशा की गोधभराई की रस्म में उनके परिवार और रिष्टेदार भी शामिल हुए थे इशा पांच साल बाद मा बनी तो उम्हुने गोग भराई की रस्म में इशा और भरत ने दोबारा शादी की थी अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और कमेंट में अपने सुजाव दीजिए और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद